हेलो बच्चों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। बच्चों, Rajasthan Board के जितने भी स्टूडेंट हैं उनका टेंथ का जो english ka paper होने वाला है उसका एक मॉडल पेपर मैं आपके लिए लेके आया हूँ। तो इसमें मैं आपको इसको बताने वाला हूँ कि किस तरह से आपका पेपर आने वाला है। दूसरी बात, ऐसे स्टूडेंट जिनको ये लगता है कि मुझे इंग्लिश में कुछ भी नहीं आता, तो उनको मैं ऐसा तरीका बताऊंगा कि जिससे वो पास हो सकते हैं अच्छे नंबरों से। तो आज के वीडियो में हम शुरुआत करते हैं। उससे पहले वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहे। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि आपके Rajasthan Board के जितने भी पेपर होंगे सारे के सारे मॉडल पेपर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारे के सारे आपको इस चैनल पे मिलते रहेंगे। ध्यान रखना, वो स्टूडेंट जिनको कुछ नहीं आता वो ये वीडियो ज़रूर देखें। आपको मैं पास होने का पूरा पूरा तरीका बताऊंगा कि किस तरह से आप पास हो जाओगे। तो देखो, सबसे पहली बात तो हम करें कि आपका 80 नंबर का पेपर आएगा। 80 नंबर में से देखो टोटल 100 में से आपके 20 नंबर तो स्कूल वालों ने भेज दिए, ठीक है ना। 20 में से मतलब किसी स्टूडेंट के 18 भी हो सकते हैं, 19 भी हो सकते हैं, लेकिन 15 से ऊपर सभी के रहेंगे। गवर्नमेंट स्कूल वाले जो स्टूडेंट हैं उनके थोड़े कम हो सकते हैं, बाकी मतलब आपके 15 से 20 के बीच आपके नंबर रहने वाले हैं। मतलब आपके पास टोटल आपको 33 नंबर चाहिए। तो जो स्टूडेंट जो प्राइवेट स्टूडेंट है, प्राइवेट स्कूल के जो स्टूडेंट हैं उनको तो मात्र लगभग 13 नंबर ही चाहिए, जिसके 20 नंबर भेज दिए हैं। और जैसे मतलब कोई स्टूडेंट के मान लो 15 नंबर ही भेजे हैं तो उनको 18 नंबर तक चाहिए। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि 18 नंबर आपको कैसे लाने हैं, बहुत ही ईजी तरीके से। 18 ही नहीं, आप लगभग 50 क्रॉस कर सकते हो। मेरे तरीके से अगर पेपर सोल्व करोगे तो 50 प्लस आपके नंबर आ सकते हैं 100%। तो आपको इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखना है। तो इसमें देखो, आपका जो पेपर होगा स्टार्टिंग में इसमें आपको ए सेक्शन जो मिलेगा, इसमें आपके पास एक जो पैसेज आएगा, पैसेज आपका अनसीन पैसेज है, मतलब आपका देखा हुआ नहीं है, किताब में से नहीं है, किताब से बाहर से है। पैसेज आपके जैसे भी आते हैं तो उनमें से क्या होता है, ऊपर जो पैसेज दिया होता है उसको आपको ढंग से पढ़ना होता है और इसमें नीचे जो क्वेश्चन दिए हुए होते हैं उनके आंसर आपको देने होते हैं। अब हिंदी मीडियम के जो भी स्टूडेंट हैं उनकी प्रॉब्लम मुझे पता है कि उनको ढंग से इंग्लिश पढ़नी ही नहीं आती, ठीक है ना। तो उनके लिए मैं ये बता देता हूँ, जैसे मान लो कि आपको कोई ऐसा वर्ड मिल जाए, जैसे मान लो कि कोई ये, जैसे मान लो ये पहला ही जो क्वेश्चन है, what is not unusual to see these days. अब देखो आपको इसमें क्या करना है कि ऐसा सा कोई वर्ड जैसे अनयूजुअल है तो आपको पेपर में यहाँ पे देखना है, देखो अनयूजुअल दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे आपको इस लाइन में से देखना है कि इस लाइन में जो दिया हुआ है उसमें से आपके ऑप्शन में क्या है, ठीक है ना। तो देखो जैसे these days it is not unusual to see people listening to music और using their electric gadgets while crossing busy roads.
और travelling on public transport regardless of the risk involve. अब आपको क्वेश्चन पूछा क्या है कि what is not unusual to see these days, मतलब आपको क्या मिल रहा है जो आजकल आपको अनयूजुअल दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे देखो आपके पास क्या क्या आ रहा है। एक तो देखो लिसनिंग टू म्यूजिक, ठीक है ना, इसमें दिख रहा है। देखो आपको बस मिलाना है, ठीक है ना, आपको ये नहीं मतलब है कि इसका अर्थ आपको नहीं आता, पढ़ना नहीं आता, लेकिन ऐसे तो मिला सकते हो, ये पढ़ना भी नहीं आता लिसनिंग, तो ये आप देख सकते हो L I S T E N I N G, तो इस तरह से आपको मिलाना है। देखो ये इसमें दिख रहा है। इसके अलावा देखो यूजिंग इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स, तो यहाँ पे देखो आपको ये भी दिख रहा है इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स। इसके बाद देखो यहाँ पे क्या है, नोन है और बोथ ए एंड बी है। तो इस टाइप से देखो इसमें ये दोनों आ गए ना, तो इसमें आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, बोथ ए एंड बी। मतलब इस तरह से आपको पैसेज में कुछ भी नहीं आता तो आपको वर्ड मिलाने हैं, कोई भी वर्ड कि मतलब आपके ये वर्ड मिल गए और ये आपका आंसर हो गया, ठीक है ना। इस तरह से आपको ये करना है। अब देखो इसमें देखो ये जो पांचवा और छठा जो क्वेश्चन आएगा इसमें, इसमें हर एक स्टूडेंट की प्रॉब्लम होती है कि इसमें क्या करना है आपको। तो देखो इसमें आपको देखना ये है कि जो पांचवा क्वेश्चन है इसमें पूछा है, देखो write similar word of the following from the passage, मतलब इसमें सिमिलर वर्ड बताना है। सिमिलर का मतलब होता है समान, ठीक है ना, समान मतलब इसके जैसा ही। जैसे यहाँ पे क्या है, सरप्राइज्ड है, सरप्राइज्ड का मतलब होता है आश्चर्यचकित, ठीक है ना। अब देखो आपको इतना दिमाग अगर आपका लगता है तो अच्छी बात है, नहीं लगता है तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपके देखो यहाँ पे चार क्वेश्चन जो है, चार क्वेश्चन आप मिला के सही कर सकते हो, मतलब चार नंबर आपके यहाँ पे हो गए। वैसे सरप्राइज्ड का मतलब होता है आश्चर्यचकित, और यहाँ पे दे रखा है देखो वंडर्ड, तो वंडर्ड होता है ना, तो इसका मतलब भी क्या होता है, आश्चर्यचकित होता है। लेकिन इसके लिए आपको इंग्लिश आनी ज़रूरी है, तो अगर आप ये नहीं भी करते हो तो कोई बात नहीं, वरना अगर आपको यही है कि आपको करना है तो कोई भी वर्ड आपको ऐसा लगा कि हाँ ये इससे मिलता जुलता है तो वो आप ज़रूर लिख दें, क्योंकि आप जैसे मतलब कोई भी क्वेश्चन है उसका आंसर आप खाली छोड़ते हो तो खाली में तो आपको हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आपको जीरो नंबर मिलने वाला है, कुछ भी नहीं मिलेगा। लेकिन बाई चांस आप कुछ लिखते हो तो उसमें आपका मतलब राइट हो गया तो आपको एक नंबर मिल जाएगा, और नहीं भी मिले तो आपको जीरो तो मिलना है ही है, ठीक है ना। तो आपको कोई भी क्वेश्चन खाली नहीं छोड़ना, बिल्कुल भी नहीं छोड़ना, आपको सारे के सारे क्वेश्चनों के आंसर लिखने, चाहे कुछ भी लिखे इसमें, लेकिन आपको ज़रूर लिखना है। ऐसे नहीं है कि मतलब मैंने खाली छोड़ दिया तो मेरे को आता नहीं था तो मैंने खाली छोड़ दिया, तो खाली नहीं छोड़ना आपको, हंड्रेड परसेंट आपको कुछ भी लिखना है, चाहे आपको कुछ भी नहीं आता, कोई क्वेश्चन आंसर है तो उसमें पैसेज को लिख दो, कुछ भी लिख दो, लेकिन आपको लिखना जरूर है। इसके बाद देखो अगला जो है इसमें छठे नंबर का जो क्वेश्चन है, write opposite word of the following from the passage. अब इसमें देखो यहाँ पे क्या है, हॉट। इसमें देखो आपको क्या देखा है, इसमें आपको पूछा है सिमिलर, सिमिलर का मतलब होता है समानार्थी या समान, और यहाँ पे क्या है, अपोजिट। अपोजिट का मतलब होता है उल्टा। तो यहाँ पे देखो क्या दे रखा है, हॉट है। हॉट का मतलब क्या होता है, गर्म होता है। तो एक तो क्या होता है, गर्म का अपोजिट क्या होता है, ठंडा। ठंडे को हम क्या बोल सकते हैं, या तो कूल बोल दो या कोल्ड बोल दो, कूल या फिर कोल्ड। तो यहाँ पे आपको देखना है कि इस पैसेज के अंदर कूल या कोल्ड में से कोई सा है क्या। अब देखो जो आपको पैसेज में दिया हुआ होगा ना वो ही लिखना है, ऐसे नहीं है कि आपने कूल लिख दिया कोल्ड लिख दिया। तो यहाँ पे देखो क्या दे रखा है, कूल दे रखा है, तो इसका आंसर कूल होगा, ना कि आपने लिख दिया कोल्ड, तो वो कोल्ड आपका गलत हो जाएगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। तो इस तरह से देखो, जैसे मान लो अगर आपको ये दोनों क्वेश्चन भी नहीं आते, पांचवा और छठा, तो इसमें आपको कुछ भी लिखना है, लेकिन ऊपर के चार क्वेश्चन आपको गलती नहीं करनी है, चार नंबर आपको ये पकाने हैं पूरी तरह से। उसके बाद देखो जो सेकंड नंबर का है ये भी आपका अनसीन पैसेज है, इसको देख के भी आपको आंसर लिखने हैं। तो इसमें आपको देख लेना, ऊपर से मिला लेना है ना। कोई भी क्वेश्चन में अगर प्रॉब्लम आ रही हो तो आप बता देना कमेंट बॉक्स में, मैं आपको उसका सॉल्यूशन कर दूंगा। और इसके अलावा ये पेपर चाहिए आपको तो डिस्क्रिप्शन में Telegram Group का, Whatsapp Group का लिंक दिया वो ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे आपको इसकी पीडीएफ वो मिल जाएगी। ये जो वीडियो बना रहा हूँ मैं उन स्टूडेंट्स के लिए बना रहा हूँ जिनको कुछ नहीं आता, ठीक है ना। जो स्टूडेंट इंटेलिजेंट है, जो पढ़ते हैं अच्छे से, उनको अपनी तैयारी है वो सही ढंग से करनी है। ऐसे नहीं है कि जो मैं तरीका बता रहा हूँ वो जो पढ़ने वाले बच्चे हैं वो भी यूज करने लग जाए, क्योंकि पढ़ने वाले बच्चे हैं उनको सब कुछ पता होता है, तो उस हिसाब से आपको पेपर करना है। इसमें देखो आपके पास कितने क्वेश्चन है, नौ क्वेश्चन है, और ये आपका नौ नंबर का आने वाला है। देखो आपका जो पहला पैसेज था वो छः नंबर का और दूसरा पैसेज नौ नंबर का, मतलब पंद्रह नंबर का हो गया। मतलब पास होने का जुगाड़ तो यहाँ पे ही हो रहा है आपका पैसेज, आगे दो पैसेज और आने वाले हैं, ठीक है ना। लेकिन आपको ध्यान ये रखना है कि मतलब इनमें कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए। जो पैसेज वाले जो क्वेश्चन है इनमें आपके आंसर ऊपर ही पड़े हुए हैं, यहाँ पे ही है, बस इसको आपको लाइन से लाइन मिलानी है और वर्ड से वर्ड मिलाना है। लाइन से लाइन नहीं मिल रही तो वर्ड से वर्ड मिला लो कि हाँ कौन सा शब्द कहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो उसको आप मिला लोगे, ठीक है ना। उस तरह से आप इसके कर सकते हो। ये लास्ट वाले दो अगर नहीं आ रहे, अमेजिंग का मतलब क्या होता है, इंसेंटिव इसका मतलब क्या होता है, तो इसमें अगर नहीं आ रहे तो इनको कुछ भी लिख दो आप अपनी मर्जी से। लेकिन ध्यान रखना अगर कोई स्टूडेंट जिनको मतलब समझ में आ रहा है तो वो ऊपर पैराग्राफ में आप देखें कि इसका अर्थ वाला जो शब्द है वो यहाँ पे कौन सा है, यहाँ पे इसका अपोजिट कौन सा है, ठीक है ना। उसके बाद देखो और एक चीज़ और बता दूं मैं आपको, जैसे मतलब आप लिखते हो कोई भी क्वेश्चन का आंसर तो आपको स्टार्टिंग में जैसे मतलब यहाँ पे शुरू में आपका सेक्शन ए है, तो आपको एक चीज़ ये भी ध्यान रखनी है कि आपको क्रम वाइज सारे के सारे क्वेश्चन करने हैं। ये नहीं है कि पहले आपको कौन सा आ रहा है अच्छा आ रहा है, हर बार टीचर बताते हैं कि आपको यही करना है जो पहले अच्छा आ रहा है। उसमें क्या होता है कि जो एग्जामिनर जो होता है कॉपी चेक जो करता है तो उसका माइंड ख़राब हो जाता है। मतलब जैसे मान लो आपने पहले एक का क्वेश्चन कर दिया, उसके बाद दस का, तो वो पेपर में ढूंढता रहेगा दस का क्वेश्चन कहाँ है, उसके बाद आपने वापस से तीसरा कर दिया, बारहवां कर दिया, है ना। तो इस तरह से एग्जामिनर को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। और आपको अपनी राइटिंग का स्पेशल ध्यान रखना है। स्टार्टिंग के कम से कम तीन से चार पेज आपको बहुत ही अच्छी ढंग से लिखने हैं, लेकिन आपको इस तरह से लिखना है कि आपका पेपर भी पूरा हो जाए। ये नहीं है कि बस राइटिंग जमाने में ही रह गए और तीन चार पेज ही लिखे गए आपको।
तो इस चीज़ का आपको स्पेशल ध्यान रखना है। उसके बाद देखो अगला जो तीसरा क्वेश्चन है इसके बारे में हम बात करते हैं सेक्शन बी में। अब इसमें देखो आपके क्या आएगा, एक तो ऊपर या तो आपके लेटर आ जाए या फिर एप्लीकेशन आ जाए। उसके बाद देखो क्या है, आपके पास एक ईमेल आने वाला है। इस बात का आपको ध्यान रखना है, एक तो या तो लेटर एप्लीकेशन आएगा या ईमेल आएगा, दोनों में से ईजी कौन सा पड़ेगा, ईमेल पड़ेगा, ठीक है ना। ईमेल में क्या है आपके पास, देखो नॉर्मली मैं तरीका बता रहा हूँ आपको, जैसे मतलब यहाँ पे क्या हो गया, टू आ गया, ऊपर सी सी आ गया, बी सी सी आ गया, उसके बाद आपको सब्जेक्ट लिखना है और सब्जेक्ट के बाद आपको जो भी मैटर है वो लिखना है, ठीक है ना। देखो इतना सा परफॉर्मा है बस आपका, है ना। इसमें मतलब आप जिसको भेज रहे हैं वो लिखना है और बाद में आपको सब्जेक्ट लिखना है, किस टॉपिक पे लिखना है। और यहाँ पे देखो अगर आपको कुछ भी नहीं आ रहा, कुछ भी नहीं आ रहा कि मैं क्या लिखूँ इसमें, मतलब आपको ये चार नाम तो रट के रखने हैं, to C C, B C C और सब्जेक्ट। यहाँ पे ईमेल आईडी, कोई भी ईमेल आईडी या तो आपको पेपर में दे देगा, नहीं भी दे तो अपनी ईमेल आईडी लिख देना, कोई भी कुछ भी लिख देना, है ना। ईमेल आईडी तो जानते हो ना, जैसे मतलब कोई भी, जैसे मतलब अपनी है Sharp Brains Tutorials at Gmail dot com या फिर S B T online classes at Gmail dot com, है ना। तो इस तरह से आप लिख सकते हो कोई भी ईमेल आईडी। यहाँ पे आपको सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट आपको यहाँ पे बता देगा कि किस मैटर में आपको लिखना है। और उसके बाद यहाँ पे आपको जो मर्जी हो, अगर आपको कुछ नहीं आता, कुछ नहीं आता तो ये जो क्वेश्चन वाली जो लाइन है ना, इसको ही उठा के ऐसा का ऐसा रख दो, ठीक है ना। इसमें अगर ये पाँच का है तो आपके दो से तीन नंबर आ जाएंगे आराम से, ठीक है ना। इस बात का स्पेशल आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखो आपका अगला जो क्वेश्चन आने वाला है वो स्टोरी का आने वाला है। स्टोरी आपको एटी वर्ड्स के अंदर स्टोरी लिखनी है। अब स्टोरी में देखो यहाँ पे आपको ब्लैंक स्पेस दिए हुए हैं, ठीक है ना, खाली स्थान दिए हुए। अब करना क्या है कि अगर आपने ढंग से अगर इसकी तैयारी कर रखी है तो आपको पता लग जाएगा कि ये कहानी कौन सी है और इसको किस तरह से लिखना है। एक तरीका तो आपके पास ये है कि आपको कहानी हिंदी में याद करनी है, ठीक है ना। आप हिंदी में याद करोगे तो हिंदी को आप इंग्लिश में ट्रांसलेट करके और इनको थोड़ा बहुत एडजस्ट कर सकते हो कि यहाँ पे क्या-क्या आने वाला है, ठीक है। अब कई स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेट करना नहीं आता, तो वो क्या करें। अब उनके लिए ऑप्शन यही है कि जैसी की जैसी ये लिखी हुई है ना, इसके अंदर बीच में कुछ भी हेल्पिंग वर्ब वगैरह कुछ भी घुसेड़ दो और ऐसा का ऐसा लिख दो, इसको दो बार लिख दो, ठीक है ना। जिनको कुछ नहीं आता उनकी बता रहा हूँ, क्योंकि आपका गलत होगा तो आपको जीरो मिलेगा, लेकिन कुछ लिख दोगे तो मान लो आपको एक नंबर भी मिल गया तो वो आपके लिए फ़ायदा होने वाला है, ठीक है ना। उसके बाद देखो अगला जो क्वेश्चन है आपका, इसमें आपको write a paragraph of about sixty words using the visual aid provide. अब आपको यहाँ पे एक ऐड दिया हुआ है, इसको देख के आपको एक पैराग्राफ लिखना है, आपको एक निबंध लिखना है। अब कोरोना वैक्सीन के बारे में आ जाए, कोई भी आ जाए एक्स वाई जेड, तो यहाँ पे आपको जो इमेज दिखे तो इसको आपको देख के ये आइडिया लगाना है कि आपको किस टाइप का जो पैसेज है वो लिखना है। अब इसमें भी मैंने वो जो तरीका बताया है वही तरीका आपको यूज करना है। हिंदी में आपको उसके बारे में सोचना है और हिंदी को इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है, क्योंकि ये इमेज कहाँ से आएगी, कुछ भी आएगी कोई पता नहीं आपको, ठीक है ना। तो इसके लिए आपको क्या करना है, हिंदी में आपको लाइन बनानी है और उसके बारे में आपको लिखना है और मात्र आपको 60 वर्ड्स लिखने हैं, ज़्यादा लंबा नहीं है, 60 वर्ड लिखने हैं और 4 नंबर का ये आने वाला है। तो इसमें आप जैसे मान लो ये आप देखो दूसरा दे रखा है, इसमें दूसरा लिख सकते हो my favourite teacher के बारे में, है ना, 60 वर्ड में। उसके बाद देखो ये सेक्शन सी है, ग्रामर का जो ऑप्शन है। अब इसमें देखो आपके पास क्या है, ग्रामर के जो टेंस आपके आएंगे वो 4 नंबर के आएंगे। अगर आपके टेंस अच्छी तरीके से तैयार हैं, वर्ब की फॉर्म वगैरह हेल्पिंग वर्ब आपको याद है, तो 4 नंबर ये आपके कहीं भी नहीं जाने वाले। देखो जैसे choose the correct form of the verb, अब यहाँ पे दे रखा है देखो आई ब्लैंक स्पेस दे दिया, गो टू जयपुर यस्टरडे। अब देखो मैं कल जयपुर जाऊँगा, ठीक है ना। तो देखो यहाँ पे क्या आएगा, देखो have gone, had gone, go और वेंट। यहाँ पे दे रखा आपको गो, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, देखो मैं कल जयपुर जाऊँगा, गा गे गी, ठीक है ना। तो इसमें देखो कौन सा टेंस आ जाएगा आपका, जो फर्स्ट है वो आ जाएगा। यहाँ पे देखो वेंट, मतलब ये आपका सेंटेंस हो गया पास्ट इंडेफिनेट का। तो पास्ट इंडेफिनेट में क्या आता है, गो की सेकंड फॉर्म आती है went, I went to Jaipur yesterday. उसके बाद देखो he usually take breakfast at eight A M, मतलब वह, मतलब वह 8 बजे ब्रेकफास्ट लेता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो क्या हो गया, ता है ती है ते आ गया। तो यहाँ पे देखो क्या आ जाएगा आपका, मतलब आपको ये देखना है कि कौन से टेंस का वाक्य है। वह usually take breakfast at eight A M, मतलब वह सामान्यतः 8 बजे ब्रेकफास्ट लेता है। तो आ ता है ती है ते है आ गया है ना। तो इसमें देखो क्या होता है, जो सिंपल सेंटेंस होता है उसमें हेल्पिंग वर्ब नहीं आती, और इसके अलावा क्या आता है, एस या ई एस आता है अगर करता है एक वचन हो। तो यहाँ पे करता क्या है, एक वचन है ही है, और तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, जो फॉर्म मैन वर्ब जो है उसके साथ एस या ई एस आ जाएगा, हेल्पिंग वर्ब नहीं आएगी। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, टेक्स आ जाएगा। तो इस तरह से आपको टेंस को ध्यान में रखना है कि कौन सा टेंस है और उसके अंदर मतलब आपको कौन सी हेल्पिंग वर्ब लगने वाली है, वर्ब की कौन सी फॉर्म आने वाली है। इसके बाद देखो अगला जो क्वेश्चन है 7वें नंबर का, इसमें आपके पास क्या है, इनडायरेक्ट स्पीच, ठीक है ना। तो इनडायरेक्ट स्पीच में क्या होता है कि आपके पास देखना है आपको यहाँ पे सिंपल सेंटेंस है। देखो Archie said to me blank, ये inverted comma I respect you. अब आपको यहाँ पे क्या करना है कि इसमें देखो क्या आ जाएगा, सेड टू किस में चेंज हो जाएगा, टोल्ड में चेंज हो जाएगा, टोल्ड, इन्वर्टेड कोमा है, इस यहाँ क्या आ जाएगा, दैट आ जाएगा। उसके बाद देखो आई, आई क्या होता है, फर्स्ट पर्सन होता है, आई और वी, ठीक है ना। और यू क्या होता है, सेकंड पर्सन होता है, ठीक है ना। तो फर्स्ट पर्सन देखो एस ओ एन के हिसाब से चेंज होते हैं, ठीक है ना। फर्स्ट पर्सन होता है ना, फर्स्ट पर्सन वो किसके अनुसार चेंज होता है, सब्जेक्ट के अनुसार। मतलब सब्जेक्ट क्या होता है, कर्ता। यहाँ पे देखो आर्ची क्या है, सब्जेक्ट है, ठीक है ना। तो सब्जेक्ट के अनुसार फर्स्ट पर्सन, अगर यहाँ पे आई और वी है ना तो वो किसके अनुसार चेंज होंगे, यहाँ पे आर्ची के अनुसार चेंज होंगे। अगर यहाँ पे यू है ना, यू, यू क्या होता है, सेकंड पर्सन होता है। सेकंड पर्सन किसके अनुसार चेंज होता है, ऑब्जेक्ट के अनुसार। तो ऑब्जेक्ट क्या है यहाँ पे, मी है, तो इसके अनुसार ये चेंज हो जाएंगे। देखो क्या आएगा, Archie told me that, I किसके अनुसार चेंज होगा, मी के अनुसार। तो you respect, you respect, sorry I है ना, आई, आई किसके अनुसार चेंज होगा, सब्जेक्ट के अनुसार। तो सब्जेक्ट आर्ची है तो आर्ची की जगह यहाँ पे क्या आ जाएगा, सी रेस्पेक्ट, रेस्पेक्ट। उसके बाद देखो यू क्या है, सेकंड पर्सन है, तो सेकंड पर्सन किसके अनुसार चेंज हो जाएगा, मी के अनुसार। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, मी आ जाएगा। मतलब Archie told me that she respect me. आगे बात समझ में। आगे देखो आपके पास क्या है, यहाँ पे आपके पास क्या है, जो हेल्पिंग वर्ब है वो स्टार्टिंग में लगी हुई है, तो ये क्या हो गया आपका प्रश्नवाचक वाक्य हो गया, इंट्रोगेटिव। तो यहाँ पे क्या होता है, सेड टू किस में चेंज हो जाएगा, आस्क्ड में चेंज हो जाएगा। उसके बाद देखो यहाँ पे क्या आएगा, कंजक्शन के रूप में इफ आएगा। उसके बाद में इस वाक्य को आपको सिंपल बनाना है, यू डू लर्न इंग्लिश, है ना। इसको किस तरह से बनाना है, यू डू लर्न इंग्लिश. तो उसके बाद देखो यू है वो किसके अनुसार चेंज हो जाएगा, मी के अनुसार चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, आई आ जाएगा। I do किस में चेंज हो जाएगा, डिड में, आई डिड लर्न इंग्लिश, ठीक है। लर्न की सेकंड फॉर्म आ जाएगी यहाँ पे लर्नड। उसके बाद देखो अगला जो है, इसमें आपको क्या करना है, टू और टू का प्रयोग करना है, मतलब कंजक्शन के रूप में आपको लगाने हैं, ठीक है ना। तो देखो it is very cold we can not go out, ठीक है ना। तो इसमें क्या करेंगे अपन, वेरी की जगह क्या लगा देंगे, too, it is too cold. बाद में देखो यहाँ पे वी हटाना है और टू लगाना है, it is too cold to can not go out. उसके बाद देखो he sell mangoes he sell orange, यहाँ पे लगाना आपको बोथ हैंड। तो यहाँ पे क्या करोगे आप, ही सेल, उसके बाद देखो बोथ लगाना आपको, he sell both mangoes and orange. उसके बाद देखो दोनों ये सिमिलर है ना, दोनों सेम है, तो इसमें से एक को यहाँ वाले को हटा देना आपको, ठीक है ना। She is very small she can not lift it. तो देखो इसमें क्या करना है, शी इज सो स्मॉल, ठीक है ना। उसके बाद that can not lift it, मतलब यहाँ पे करता है ये हट जाएगा। इसके बाद देखो यहाँ पे क्या करना है आपको, join the using sentence using the relative pronouns, यहाँ पे आपको प्रोनाउंस भरने हैं। उसके बाद देखो अगला जो है पैसिव वॉइस में चेंज करना है। तो पैसिव वॉइस में क्या होता है आपका, जो सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बना दो, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना दो, और जो सब्जेक्ट है उसको लास्ट में बाई लगा के आपको लिखना है। वर्ब की हमेशा क्या आती है, थर्ड फॉर्म आती है। आगे बात समझ में। और उसके बाद देखो आपका इलेवन का जो क्वेश्चन है इसमें आपको क्वेश्चन बनाने हैं, ठीक है ना। Frame question of the following sentence, मतलब आपको आंसर दिया हुआ है और आपको क्वेश्चन बनाना है। देखो I cross the river by boat, तो आपका प्रश्न क्या बनेगा कि आपने जो रिवर है उसको कैसे क्रॉस किया, ठीक है ना। तो how cross the river, ठीक है ना। तो इस तरह से आपका प्रश्न बन जाएगा। जैसे add question take the Mohan is, Mohan will go to school, मतलब इसमें आपको क्या करना है, क्वेश्चन बनाना है। Mohan will go to school, मतलब मोहन है वो स्कूल गया, तो इसमें क्या होगा प्रश्न आपका, मोहन कहाँ गया, है ना। उसके बाद देखो जो डी सेक्शन आएगा इसमें वापस से आपके क्या आ गए, पैसेज आ गए। अब पैसेज देखो आपके नौ और छः पंद्रह नंबर के तो पहले आ गए, ठीक है ना। इसके बाद स्टोरी वाला हो गया, ईमेल वाला हो गया, तो मतलब इससे आप अच्छी तरीके से पास हो सकते हो, ठीक है ना। इसमें देखो यहाँ पे आप नंबर बना सकते हो अच्छे। तो यहाँ पे देखो आपको ऊपर वाले जो भी क्वेश्चन है, ये जो क्वेश्चन दिए हुए हैं इनको आपको पैसेज में से देखना है और लिखना है इनके आंसर। इस तरह से आपका थर्टीन नंबर का भी यही होने वाला है। उसके बाद देखो जो फोर्टीन नंबर का जो क्वेश्चन आएगा इसमें आपके बुक के क्वेश्चन है, ठीक है ना। बुक के क्वेश्चन है, दो में से आपको एक करना है, ठीक है ना। अब आप ये बोलो कि सर इनमें तो हमें कभी याद ही नहीं हुआ और हम इसको कैसे लिखें, तो इस पर देखो आपको अगर जैसे मान लो कि आपको जो ये चैप्टर दे रखा है, जैसे द हंड्रेड ड्रेसेज है, आपको इसके बारे में अगर कुछ भी पता है, इस चैप्टर के बारे में अगर कुछ भी पता है, थोड़ा बहुत हिंदी में कुछ दिमाग में आ रहा है, तो उसके बारे में कुछ भी लिख दो आप, ठीक है ना। आपको खाली नहीं छोड़ना, मतलब इस चैप्टर के बारे में अगर इस क्वेश्चन का आंसर आपको नहीं पता तो इस चैप्टर के बारे में अगर आपको कुछ भी पता है तो वो आपको यहाँ पे लिखना है। अगर ये भी नहीं आता तो आपको कहीं से भी कोई भी पैसेज की लाइनें उठा के आपको इसका आंसर लिखना है। गलत होगा तो आपको जीरो मिलेगा, लेकिन बाई चांस सही हो जाएगा तो कुछ ना कुछ ज़रूर मिलेगा, कुछ ना कुछ ज़रूर मिलेगा। अगर आपको आधा नंबर भी मिलता है तो वो आपके लिए फ़ायदा है। उसके बाद देखो अगला जो है पंद्रहवें में भी आपको यही करना है, आपके जो बुक के क्वेश्चन है इनको आपको आंसर लिखने हैं। उसके बाद देखो explain any one of the following stanzas with reference to the context, तो इसमें आपको रेफरेंस और कॉन्टेक्स्ट लिखना है और इसके बाद इसको एक्सप्लेन करना है। इसमें देखो आपको रेफरेंस और कॉन्टेक्स्ट में क्या आता है कि आपको सबसे पहले तो आपको इस चैप्टर का जो नाम है, पोएम का नाम है, वो आपको ध्यान में होना चाहिए, इसका राइटर कौन है इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। उसके बाद आपको इनके बारे में आपको एक्सप्लेन करना है। उसके बाद देखो अगला जो क्वेश्चन है सत्रहवें नंबर का, इसमें आप देख सकते हो answer any two of the following questions in twenty words, मतलब आपको तीन क्वेश्चन दिए हुए, तीन में से आपको कोई दो के आंसर आपको लिखने, ठीक है ना, दो के आंसर आपको लिखने हैं। मैंने वही तरीका बताया है, अगर आपको इसके बारे में कुछ पता है, आपको ये क्वेश्चन आता है तो आपको सही लिखना है, लेकिन आपको कुछ नहीं आता तो इसमें कुछ भी लिख दो, चाहे आपको पैसेज की लाइनें उठा के लिखनी पड़े, खाली मत छोड़ना, कुछ भी खाली मत छोड़ना, ठीक है ना।
उसके बाद देखो चूज द करेक्ट आंसर, तो इसमें से आपको क्या करना है, ये बुक का क्वेश्चन है और इसमें से आपको आंसर लिखने हैं। उसके बाद देखो अगला जो है उन्नीसवां क्वेश्चन, इसमें भी आपका देखो बुक के क्वेश्चन है और बुक के क्वेश्चन में देखो answer any one of the following, मतलब दो में से आपको एक पर्सन आपको करना है। इसी तरह से इसमें से देखो two of two out of three following question, मतलब इनमें तीन में से आपको दो करने हैं। तो इस तरह से आपका ये पेपर आएगा। इसमें मैंने लगभग बता दिया कि आपको पास कैसे होना है। जो स्टूडेंट जिनको कुछ नहीं आता तो वो मेरे तरीके से अगर आप लिखोगे तो उससे आप अच्छे नंबरों से पास हो जाओगे। और जो स्टूडेंट अच्छी तैयारी कर रहे हैं तो वो अपनी तैयारी है वो रेगुलर करते रहें। आपका पेपर पैटर्न है वो यही रहने वाला है, मतलब इसी टाइप से आपका पेपर आएगा। फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो कमेंट बॉक्स में बता देना, आपका सॉल्यूशन है वो कर दिया जाएगा। तो सभी स्टूडेंट्स को एग्जाम के लिए best of luck, thank you.